खबर है jharkhand में होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों को अब प्राइवेट लैब में कराना होगा कोरोना टेस्ट। दोस्तों, होम आइसोलेशन की समय सीमा खत्म होने के बाद मरीजों को अब प्राइवेट लैब में कोरोना की टेस्ट करानी पड़ेगी और इस जांच में होने वाले खर्च मरीजों का मरीजों को स्वयं वहन करना पड़ेगा। आइसोलेशन की समय सीमा खत्म होने के बाद जांच के लिए जिला प्रशासन की टीम संबंधित व्यक्ति के आवास पर नहीं जाएगी। यह आदेश शनिवार को रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने दिया है। आपको बता दें कि कोविड 19 से निपटने के लिए बने कोषांगों के पदाधिकारियों के साथ बैठक में उपायुक्त ने कहा कि यदि कोई व्यक्ति अपने खर्च पर इलाज कराने में सक्षम नहीं है तो उन्हें प्रशासन की ओर से संचालित कोविड अस्पताल या कोविड केयर सेंटर में इलाज के लिए भर्ती होना पड़ेगा। खबर है, खनन में गई टाना भगतों की जमीन के बदले मिलेगी नौकरी और मुआवजा। दोस्तों, मुख्यमंत्री hemant soren से कांके रोड स्थित उनके आवास पर टाना भगत समुदाय के एक प्रतिनिधि मंडल ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने कहा कि खनिज उत्खनन में, जी हाँ, उत्खनन में गई जमीन के बदले मुआवजा और नौकरी दिलाने पर सरकार विशेष ध्यान दे रही है। टाना भगतों के सर्वांगीण विकास के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। आपके हक और अधिकारों पर कोई भी सेंधमारी नहीं होने दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि आगामी विधानसभा सत्र के बाद आपकी मांगों और समस्याओं का निराकरण किया जाएगा। टाना भगत समुदाय के बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए हॉस्टल इत्यादि की व्यवस्था jharkhand सरकार करेगी। खबर है, मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का व्हाट्सएप से होगा टेस्ट। दोस्तों, मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं का टेस्ट को लेकर सीधे तैयारी कराई जाएगी। अगले साल मैट्रिक और इंटरमीडिएट का परीक्षा देने वाले छात्र छात्राओं का हर पंद्रह दिन में टेस्ट होगा। इसके तहत छात्र छात्राओं को व्हाट्सएप के जरिए ऑनलाइन और स्कूल के माध्यम से ऑफलाइन सवाल पूछे जाएंगे। उसका उत्तर वे ओपन बुक से पेपर पर लिखकर स्कूल के ड्रॉप बॉक्स में डाल देंगे। इसके बाद शिक्षक उसकी जांच करेंगे और छात्र छात्राओं को उसे वापस करेंगे। इससे छात्र छात्राओं को जो समस्या होगी उसके बारे में वे शिक्षकों से सीधे पूछ सकेंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। संशोधित सिलेबस जारी होने के बाद इसकी प्रक्रिया शुरू हो सकती है। खबर है, जीएसटी मतलब आर्थिक सर्वनाश, राहुल गांधी ने फिर वीडियो शेयर कर बोला केंद्र सरकार पर हमला। दोस्तों, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जीएसटी को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने इसे लेकर अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया है।
वीडियो में राहुल गांधी कहते हैं कि असंगठित अर्थव्यवस्था पर दूसरा बड़ा आक्रमण जीएसटी है। उन्होंने कहा, जीएसटी यूपीए का आइडिया था, एक टैक्स कम से कम टैक्स, साधारण और सरल टैक्स। एनडीए का जीएसटी बिल्कुल अलग है। चार अलग अलग टैक्स, 28 प्रतिशत तक टैक्स और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड समझने को बहुत मुश्किल टैक्स। राहुल गांधी ने कहा कि जो small and medium business businesses हैं वह इस टैक्स को भर ही नहीं सकते, पर जो बड़ी कंपनियां हैं वो इसको आसानी से भर सकती हैं, पाँच से दस या पंद्रह अकाउंट्स लगा सकती हैं। यह चार अलग अलग रेट क्यों है? यह चार अलग अलग रेट इसलिए है क्योंकि सरकार चाहती है कि जिसकी पहुंच हो जीएसटी को आसानी से बदल पाए और जिसकी पहुंच ना हो वो जीएसटी के बारे में कुछ ना कर पाए। खबर है, इस ऐप को अपने मोबाइल से मोबाइल में कर रखा है डाउनलोड तो तत्काल कर दें डिलीट, नहीं तो सारी निजी जानकारी हो जाएगी लीक। दोस्तों, mobile phone, cellular phone, cell wireless phone, cellular telephone, mobile telephone या एक लंबी दूरी का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जिसे विशेष बेस स्टेशनों के एक नेटवर्क पर आधार पर मोबाइल आवाज़ या डेटा संचार के लिए उपयोग करते हैं। इन्हें सेल साइटों के रूप में जाना जाता है। हम अपने फ़ोन को सफाई करने या फिर फ़ोन की स्पीड बढ़ाने के लिए कई ऐसे ऐप्स डाउनलोड कर लेते हैं जो हमारे फ़ोन को ही नहीं बल्कि हमारे लिए भी ख़तरा है। इन ऐप्स की मदद से हैकर्स आपके फ़ोन में सेंधमारी कर डाटा आसानी से चुरा सकते हैं। हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से ऐसे ऐप्स हैं जो आपको फ़ोन का डाटा लीक कर सकते हैं और आपको इन ऐप्स से सावधान रहने की ज़रूरत है। एक रिपोर्ट रिपोर्ट के मुताबिक हाल ही में कुछ ऐसी ऐप्स का पता चला है जिनकी वजह से आपकी निजी जानकारी और आपकी अकाउंट डिटेल्स लीक हो सकती है। ये सारी ऐप्स प्ले स्टोर पर मौजूद है और ये सारी इन ऐप्स को लाखों बार डाउनलोड भी किया गया है किया गया है। ऑप्टिमाइजेशन टूल, मोबाइल की स्पीड बढ़ाने वाले ऐप्स समझकर कई लोग इन ऐप्स को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेते हैं। एक जापानी कंपनी ट्रेंड माइक्रो जो साइबर सिक्योरिटी पर बेस्ड है उसका दावा है कि गूगल प्ले स्टोर पर नौ फर्जी ऐप्स हैं। जब आप इन ऐप्स को अपने मोबाइल में डाउनलोड करते हैं तो ऑटोमेटिकली इन ऐप्स को आपके फेसबुक अकाउंट का एक्सेस मिल जाता है, तो इन्हें आप ज़रूर से ज़रूर डिलीट कर दें। खबर है, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये सस्ता हुआ सोना, खरीदारी का सुनहरा मौका। दोस्तों, सोने की कीमतों में आखिरी आखिरी कारोबारी हफ्ते में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। देखा जाए तो आखिरी तीन दिनों में ही सोना करीब आठ सौ रुपये प्रति दस ग्राम गिरा है। वहीं अगर पिछले एक महीने का डेटा देखें तो पता चलता है कि सोने की कीमतों में करीब पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये तक की गिरावट आ चुकी है। इतना ही नहीं, सोने की गिरती कीमतों के बावजूद डीलर्स ने सोने पर खूब डिस्काउंट दिए हैं। आपको बता दें कि फिलहाल सोना पचास हज़ार छः सौ नब्बे रुपये प्रति दस ग्राम के स्तर पर आ चुका है। चांदी की कीमतों में भी इन दौरान करीब बारह सौ रुपये तक की गिरावट देखें देखने को मिली है। पिछले महीने सात अगस्त को सोने ने अपना उच्चतम स्तर छुआ था और प्रति दस ग्राम की कीमत छप्पन हज़ार दो सौ रुपये हो गई थी। तब से लेकर अब तक यानी महीने भर में सोने की कीमतों में करीब पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की गिरावट आई है, यानी कि महीने भर में सोना दस फीसदी तक गिर गया है।
खबर है कोई भी कोरोना वैक्सीन, जी हाँ, कोई भी कोरोना वैक्सीन 50 परसेंट भी प्रभावी नहीं, अगले साल भी नहीं मिलेगी सभी को खुराक, WHO ने कहा। दोस्तों, दुनिया भर में कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर वैक्सीन बनाने की खबरें आती रही हैं। इनमें से कई देशों में कोरोना वायरस वैक्सीन को लेकर ट्रायल के, जी हाँ, ट्रायल के अंतिम स्टेज में होने की बात कही जा रही है। इस बीच दुनिया में सबसे पहले रूस के कोरोना वैक्सीन बनाने की चर्चा तो जोरों पर है। रूस ने कोरोना वैक्सीन इस स्पुतनिक वी को बनाने का दावा भी कर दिया है। हालांकि इन सभी खबरों के बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO ने कोरोना वैक्सीन को लेकर कड़ी चेतावनी जारी की है। WHO ने कहा है कि हमारे मानदंडों के अनुसार क्लिनिकल ट्रायल के एडवांस स्टेज में पहुंची कोई भी वैक्सीन 50 परसेंट भी कोरोना वायरस के खिलाफ प्रभावी नहीं है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की प्रवक्ता प्रवक्ता मार्गरेट हैरिस ने जिनेवा में कहा कि दुनिया भर में कोरोना वायरस के कई वैक्सीन एडवांस क्लिनिकल स्टेज में हैं, लेकिन किसी भी वैक्सीन के लिए यह नहीं कहा जा सकता कि वह पूरी तरह से प्रभावी है। उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि हम अगले साल के मध्य तक भी व्यापक टीकाकरण की उम्मीद नहीं कर रहे हैं। मार्गरेट ने आगे कहा कि फेज थ्री के ट्रायल में अधिक समय लग रहा है क्योंकि हम देखना चाहते हैं कि वह वैक्सीन कोरोना के खिलाफ कितनी सुरक्षा मुहैया कराती है और उसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है। खबर है रेलवे ने की 12 सितंबर से 80 नई विशेष रेलगाड़ियां शुरू करने की घोषणा, यात्री 10 से करा सकेंगे रिजर्वेशन। दोस्तों, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव ने शनिवार को 12 सितंबर से 80 और नई विशेष रेलगाड़ियां शुरू करने की घोषणा की है। ये रेलगाड़ियां पहले से चल रही 230 विशेष ट्रेनों के अतिरिक्त होंगी। सीआरबी विनोद यादव ने वर्चुअल माध्यम से संवाददाता सम्मेलन में बताया कि रेलवे यात्री इन रेलगाड़ियों के यात्रा के लिए 10 सितंबर से रिजर्वेशन करा सकेंगे। विशेष रेलगाड़ियों में लखनऊ नई दिल्ली शताब्दी एक्सप्रेस, वाराणसी नई दिल्ली वंदे भारत, दिल्ली गोरखपुर हमसफर, प्रयागराज नई दिल्ली हमसफर और वैशाली मुजफ्फरपुर श्रमिक स्पेशल शामिल हैं। उन्होंने बताया कि श्रमिक ट्रेनों के माध्यम से अपने गृह राज्य को गए लोग अब अपने कार्यस्थलों पर लौटना चाहते हैं। इसके मद्देनज़र ऐसे स्थानों को इन दिनों इन ट्रेनों के रूट तय करने में वरीयता दी गई है। खबर है रिया देती थी ड्रग्स खरीदने के पैसे, एनसीबी पूछताछ में भाई शोविक ने किया बड़ा खुलासा। दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत केस में आए ड्रग्स मामले में एनसीबी की रिमांड पर चल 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 रहे शौविक चक्रवर्ती ने बड़ा खुलासा किया है। एनसीबी की पूछताछ में शोविक ने बताया कि ड्रग्स लाने के लिए पैसे रिया चक्रवर्ती देती थी, वो पैसे सुशांत के अकाउंट से निकाले जाते थे। एनसीबी के पास इस बात के पुख्ता सबूत हैं। ठीक यही बयान सैमुअल मिरांडा ने भी दिया है। उसको भी ड्रग्स लाने के लिए पैसे रिया देती थी। शोविक से पूछताछ जारी है। उससे पूछताछ में उन ड्रग्स डीलर्स के बारे में जानकारी ली जा रही है जिससे वो ड्रग्स लेता था। भले ही भले सुशांत सिंह राजपूत की मौत में अभी सीबीआई जांच में लगी है, पर जांच में सामने आए ड्रग्स के एंगल में जांच एजेंसियों को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। भाई शोविक के बाद अब रिया भी ड्रग्स के मामले में फंसती नजर आ रही हैं। एनसीबी ने कहा कि ड्रग्स के इस्तेमाल में रिया चक्रवर्ती की संलिप्तता संलिप्तता रही है। यह बात एनसीबी ने रिया के व्हाट्सएप चैट को खंगालने के बाद कही। एनसीबी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि रिया चक्रवर्ती ड्रग्स खरीदती थी और बेचा भी करती थी। रिया के व्हाट्सएप चैट में जो दूसरे लोगों से बात हुई है, उसे ड्रग्स की सप्लाई, खरीद फरोख्त, सेवन की साजिश और बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की बात पता चलती है। तो दोस्तों, ये था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, mukhya samachar और ताज़ा खबरों की सुर्खियाँ। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और साथ ही बेल के आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले सभी breaking news की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अब इजाज़त दें, नमस्कार।